मध्य प्रदेश के भोपाल से अड़तालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित सांची वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। यह एक पर्यटन स्थल है और दुनिया भर से कई पर्यटक यहाँ घूमने आते हैं। और अब यही सांची सोलर सिटी बनने जा रहा है। ओडिशा का कोणार्क देश का पहला शहर है जिसे पूरी तरह से सोलर सिटी बनाया जा रहा है और अब मध्य प्रदेश का सांची भी इस लिस्ट में शामिल हो गया है। मध्य प्रदेश का सांची सोलर सिटी बनने वाला देश का दूसरा शहर होगा। सांची के मध्य प्रदेश राज्य ऊर्जा निगम के अधिकारियों के मुताबिक सांची के सोलर सिटी बनने से सांची को एक अलग पहचान मिलेगी। इसका काम जुलाई के अंत तक शुरू हो जाएगा और इस प्रोजेक्ट पर पिचहत्तर करोड़ रुपए तक खर्च होने का अनुमान है। ऊर्जा विकास निगम के चीफ इंजीनियर भुवनेश पटेल ने बताया कि सांची में दस मेगावाट का सोलर प्लांट चालीस एकड़ की भूमि पर लगाया जाएगा, जो घरेलू और कमर्शियल बिजली की ज़रूरतों को पूरा करेगा। उनका कहना है कि कॉलोनी में रहने वाले लोगों के हिसाब से सोलर पैनल अलग-अलग साइज के लगाए जाएंगे और घरों में व्यक्तिगत संयंत्र लगाने का विकल्प भी लोगों को दिया जाएगा। सांची के सोलर सिटी बनने से यहाँ के घर, सड़कें, सरकारी और प्राइवेट ऑफिस सब कुछ सोलर ऊर्जा से ही चलाए जाएंगे। अभी सांची को हर महीने लगभग नब्बे लाख से एक करोड़ रुपए तक का राजस्व मिलता है और पूरे शहर का औसत मासिक बिजली बिल एक करोड़ के आसपास आता है। पर अब सांची के सौर सिटी बनने से बिजली पर लगभग बारह करोड़ रुपए तक सालाना बचाए जा सकेंगे। केंद्र सरकार का न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी मंत्रालय रूफटॉप पर सोलर प्लांट लगाने पर तीस फीसदी सब्सिडी भी देता है। सौर ऊर्जा से होने वाले फायदों को देखते हुए सरकार को सभी जगहों को सोलर सिटी बनाने का काम जल्द से जल्द शुरू करवाना चाहिए, जिससे बिजली की बचत की जा सके और लोगों को भारी भरकम बिजली बिलों का भुगतान भी ना करना पड़े।